दोस्तों, बसपा की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक के बाद मायावती को पार्टी का फिर से राष्ट्रीय अध्यक्ष चुन लिया गया है। बसपा की अहम बैठक के बाद ये फैसला लिया गया कि बसपा की कमान अगले पांच सालों के लिए मायावती के हाथों में ही रहेगी। मगर बैठक से पहले कयास लगाए जा रहे थे कि पार्टी में उनके उत्तराधिकारी आकाश आनंद का कद बढ़ाया जा सकता है। हालांकि बसपा अध्यक्ष के तौर पर तो आकाश आनंद को नहीं चुना गया, मगर पार्टी के अंदर उनकी जिम्मेदारियों को जरूर बढ़ा दिया गया है। जी हां, आकाश आनंद को मायावती ने एक नई और बड़ी जिम्मेदारी सौंपी है। दोस्तों, बसपा की मीटिंग में नेशनल कोऑर्डिनेटर आकाश आनंद को कई राज्यों की जिम्मेदारी दी गई है। चार राज्यों में, जिन राज्यों में विधानसभा चुनाव होने हैं, उनकी जिम्मेदारी आकाश आनंद को दी गई है, जिसमें दिल्ली, हरियाणा, uttar pradesh, जम्मू कश्मीर, महाराष्ट्र के राज्य शामिल हैं। और इन राज्यों में चुनाव की पूरी जिम्मेदारी आकाश आनंद खुद संभालेंगे। हालांकि इस बैठक से पहले मायावती के जगह आकाश आनंद का नाम बसपा के नए अध्यक्ष के तौर पर चल रहा था, पर पार्टी महासचिव सतीश चंद्र मिश्रा ने मायावती के नाम का प्रस्ताव सबके सामने रखा, जिसको सभी पार्टी के नेताओं ने सहमति जताते हुए आगे बढ़ाया। हालांकि जब आकाश आनंद को लेकर खबरें चल रही थीं तो मायावती ने सोमवार को अपने रिटायरमेंट को लेकर चल रही खबरों पर विराम लगाते हुए कहा कि सक्रिय राजनीति से मेरा संन्यास लेने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता है। जब से पार्टी ने आकाश आनंद को मेरे ना रहने पर बीएसपी के उत्तराधिकारी के रूप में आगे किया है, तब से जातिवादी मीडिया ऐसी फेक न्यूज प्रचारित कर रहा है, जिससे लोग सावधान रहें। दोस्तों, संन्यास वाली खबरों के बाद मायावती ने बसपा अध्यक्ष पद के चुनाव के बाद भी एक ट्वीट किया, जिसमें उन्होंने कहा कि मुझे यानी कुमारी मायावती जी को आज एक बार फिर सर्वसम्मति से bahujan samaj party का राष्ट्रीय अध्यक्ष चुने जाने पर सभी लोगों का हार्दिक आभार तथा इसके लिए मुझे देश के कोने-कोने से बधाई देने वाले सभी लोगों का भी मैं दिल से शुक्रिया अदा करती हूं। उल्लेखनीय है कि बीएसपी के जन्मदाता व संस्थापक माननीय श्री काशीराम जी ने 15 दिसंबर 2001 को सार्वजनिक तौर पर मुझे बीएसपी पार्टी व मूवमेंट का उत्तराधिकारी घोषित किया था और इनकी बीमारी के कारण 18 सितंबर 2003 को पहली बार मैंने बीएसपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद की जिम्मेदारी संभाली। दोस्तों, मायावती अध्यक्ष पद की नियुक्ति के बाद बेहद खुश नजर आ रही हैं, पर इस बात से ज्यादा बसपा के कार्यकर्ता आकाश आनंद को लेकर हो रहे हैं। बसपा कार्यकर्ताओं का कहना है कि अब एक नए जोश के साथ, एक युवा नेता की सोच के साथ आकाश आनंद चार अलग-अलग राज्यों की कमान संभालेंगे। दोस्तों, मायावती के इस फैसले के बाद लोग उनकी खूब तारीफ भी कर रहे हैं और कह रहे हैं कि अब बसपा राजनीति में कमबैक करने के लिए पूर्ण रूप से तैयार है। अब दोस्तों, देखना यही है कि यूपी की 10 सीटों पर होने वाले उपचुनाव के साथ दिल्ली, हरियाणा, जम्मू कश्मीर और महाराष्ट्र के विधानसभा चुनाव में आकाश आनंद कितना कमाल कर पाते हैं। वैसे आप आकाश आनंद के राजनीतिक सोच के बारे में क्या सोचते हैं, अपना जवाब आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।